Hi everyone, exam medicine channel में आप सभी का स्वागत है हम बात करने वाले हैं हिंदी टॉपिक की और आज की क्लास में आपको मिलने वाले हैं मुहावरे और लोकोकतियां हम इसमें important मुहावरे और लोकोकतियों को देखेंगे और उनके अंतर को भी पहले समझेंगे कि इन दोनों में डिफरेंस क्या होता है और जितने भी repeated मुहावरे और लोकोकतियां पूछे गई हैं उनकी एक series आपको दी जाएगी अगर आप इतना पढ़ लेते हैं तो आपके exam में maximum चीजें यही से cover हो जाएगी दूसरी बात यह है कि मुहावरे और लोकोकतियां थोड़ी आपके समझ पर भी आधारित होती हैं और अगर आप English में भी कोई चीज करते हैं जैसे one word substitution आजाता है आपका या phrase आते हैं इंग्लिश में भी तो कुछ चीजें ऐसी होती हैं कि अगर आपको किसी sentence के अंतरगत वो दे रहा है तो आपकी समझ कितना काम कर रही है वो भी उस पर depend करती हैं कुछ चीजें तो यदि आप इलहाबाद High Court इलहाबाद University या Junior Office Assistant में है यूपिट पलसी कहीं पर भी एक्जाम दे रहे हैं और हिंदी पूछी जाती है तो आपके लिए यूसपूल होगी जो भी आपको हिंदी के टॉपिक किये जाते हैं सब भी एक्जाम के अलग-अलग प्लेडिस्ट भी बने हुए हैं और आपको PDF टेलिग्राम पर मिल जाती है जिनको अवशकता हो वहां से देख लें बाकी हिंदी के लिए बेस्ट बुक होती है नालंदा पप्लिकेशन और कुछ चीजें आपकी मैं उसी बुक से ही देती हैं अगर आपके पास है तो वहां से भी आप पढ़ सकते हैं ठीक है चलिए हम शुरू करते हैं और एक टॉपिक एक वीडियो आपको दी जाती है ताकि इंपॉर्टन चीजे आपकी कम्प्लीट हो जाए तो यहां पर आईए करते आएं आपको दे दिया जाता था आप सुने होंगे आपको मिलता था हिंदी की टॉपिक में वाक के प्रयोग करिये कोई रहता था चीज सब्द दिया जाता था कहता था इसको स्वतंतर रूप से नहीं वाक्यों में प्रयोग करिये तो आपको यह सेंटेंस बनाते थे और वो word जो दिया गया रहता था उसी वाक्य में हम प्रयोग करते थे यह सब कब होता था यह 3rd, 4, 6 standard के किताबों में पहले मिला करते थे अब तो चीजे थोड़ा बढ़ी गई है तो वही चीज यहां पर ही है बस इसके कहने का तरीका चेंज हो गया है तो समझते हैं कि क्या ह होती है चीजे देखे मुहावरा वाक्यांस है और इसका स्वतंतर रूप से प्रयोग नहीं किया जा सकता वाक्यांस मतलब क्या है किसी वाक्य का एक अंस है जिसको हम स्वतंतर रूप से क्या है प्रयोग नहीं कर सकते मतलब सिर्फ हम अगर वह वाक्य बोले तो अलग से कही लिखने में या किसी चीज को कहने में प्रयोग नहीं कर सकते हैं लेकिन जो लोकोक्तिया होती है इस जगह पे इसकी अपोजेट होती है देखें लोकोक्ति संपुड वाक्य है और इसका प्रयोग स्वतंतर रूप से किया जा सकता है मतलब कि अगर कुछ ऐसा वर्ड है जो कि किसी वाक्य का एक अंस है एक टुकड़ा है तो उसको स्वतंतर रूप से आप प्रयोग नहीं कर पाएंगे वो हमारे मुहावरे होते हैं लेकिन जो लोकोक्ति होती है वो क्या होती है पूरा एक वाक्य ही होता है तो उसको हम स्वतंतर रूप से लिख भी सकते हैं बोल भी सकते हैं तो जैसे हैं एक जैंपल के तौर पे देखें तो होश उड़ जाना होश उड़ जाने कब ये क्या है सेंस तो ये एक हमारा मुहावरा है जबकि अगर हम बोलें बकरे की मा कब तक खैर मनाएगी तो ये एक लोकोक्ती आप देख रहे हैं ये पूरा सेंटेंस है मतलब ये जैसे किसी को बोला जा रहा है आप ये वर्ड हमेशा सुनते हैं जैसे रोहन ने अचानक से टीचर को देखा तो उसके होश उड़ गये मैंने क्या बोला ये पूरा एक सेंटेंस बोला और उसमें उस मुहावरे का प्रयोग किया वो सोतंतर रोप से अगर मैं आप से सीधे कह दो होश उड़ जाना या होश उड़ गया तो आप इसका क्या मतलब समझेंगे आप इसका अर्थ निकालेंगे जरूर कि अचानक से देखा तो हो गया लेकिन जब आपको कोई सेंटेंस में उसका प्रयोग करके अगर हम बोले तो आप इस पश्ट रोप से उसका अर्थ निकाल पाएंगे तो होश उड़ जाना एक मुहावरा है इसको हम स्वतंतर रोप से अलग से प्रयोग नहीं कर सकते हैं अब आप कहेंगे हम इसका मतलब तो जान सकते ही है कि होश उड़ जाने का मतलब क्या है जान लेना उसका प्रयोग करने में दोनों में अंतर है ठीक है का प्रयोग करो तो और ज्यादा सुंदर और अच्छा माना जाता है आपके जो आप रिटेन देते हैं एक्जाम तो उसमें सरल और प्रभाव आपका इफेक्ट उसमें समझ में आता है ठीक है और दोनों ही गंबीर और वाक्य अनुभों की उपज हैं दोनों ही विलक्षन अर के उससे निकल रही है इसी वज़े सेम अगर आप उसका मिनिंग वहाँ पर यूज नहीं कर सकते समानार्थी आप जो लिखा है उसको सेम तो सेम अगर आप बोलेंगे तो आप उसका अर्थ नहीं निकाल पाएंगे जैसे हम लोग अगर इंगलिश में बात करें जो वन वर् कि इद्धी तभी होगी जबकि कोई साथ थकता हो जैसे मैंने भी आपको सुरू में एक्जाम्पल के तौर पे बताया कि अगर आप से किसी को कहा दे कि 921 हो गया यह 921 हो जाना तो इसका मीनिंग तो पता है आपको 921 का मतलब होता है भाग जाना लेकिन अगर हम उसको वाक मुहावरा निमने लिखित में से क्या है दे देगा वाक्यांस है एक पूरा वाक्य है संपूर्ण वाक्य है इन में से कोई नहीं ऐसे करके तो मुहावरा एक वाक्यांस होता है मतलब वाक्य का अंसर जबकि लोकोगती संपूर्ण एक वाक्य ही होती है और मुहावरे को स्व कान फूकने कान अगतलब क्या होता तो दिखेत करनां सूरत नजर आना, बहुत दिनों बात दिखाई पड़ना तो अब देखें जिससे सूरत नजर आना कहा जाए तो अब इसका मतलब जरूर जानेंगे लिए इसको अर्थ में प्रयोग करें जैसे कोई आपका दोस्त है बड़े दिन बाद दिखाई दिया तो कहते है ना बहुत दिन बाद सूरत नजर आई आई आपकी, तो सूरत नजर का पानी पीना इसका अर्थ होता है बहुत अनुभरी होना नेक्सत है जहां न पहुंचे रवी वहां पहुंचे कवी इसका मतलब क्या निकलता है कि कवी बहुत कल्पना शील होते हैं नेक्स देखेंगे कि नेक्ष हमारे दिया हुआ है पुठकार्था कुट्ता सिर्चढ़े। इसका मतलब क्या होता है पुछकार्था सिर्चढ़े. और उच लोग मुह लगाने पर अनुछीत लाबंाते हैं मतलब यीसिस wellness जो वर्ड पढ़ें उसका आड़ से निकालें और उसके मिनिंग में बहुत अंतर है ठीक है तो उसका मतलब क्या हो गया कि ओछे लोग का मतलब है जो एक तरीके से अच्छे लोग नहीं है या कह सकते हैं कि सही नहीं है और उनको अगर मो लगाए मतलब उनसे जादा बातचीत वारता लाब करें तो वो उसका क्या हो करते हैं अनुचित लाब उठाता है आप सुने होंगी सब की अगर किसी को एक अंगली पकड़ा हो तो पुरा हाथ खीश लेता है ठीक है तो वही साइच चीजे है आपको जो चार विकल्प आएंगे अपनी समझ से उसको विकल्प को नेक्ट है तोते की तरह आखे फेरना मतलब इसका होता है पुराने संबंधों को एकदम भुला देना नेक्ट है मकमली जूते मारना मतलब मीठी बातों से लजजित करना कुछ लोग होते हैं खास तोर से कमेंट पास करते हैं आप लोग कहते हैं कि खुद का तो कहीं कुछ नहीं हो रहा है लेकिन वो बार-बार आपको कहेंगे कि क्या हुआ कहीं हो नहीं रहा है मतलब एक होता है कि बड़े अच्छे से बात करेंगे और वो क्या करेंगे एक तरीके से तंज कह सकते हैं ठीक आगे देखेंगे हथेली पर सरसो जमाना का मतलब क्या होता है तो इसका अब कि हिंदी ऐसी नहीं आती बस कर लेंगे नहीं बढ़ना तो पड़ेगा तो पढ़िये आगे द्थेखेंगे दाम लगाना मतलब होता है मुल्याकन नेक्स्टन एक कच्छे घडरे से दिन रात एक कर दो पढ़ने में अपने गोल को अचीब करने में तो उसका मतलब क्या अपनी सुख सुविधा आराम चैन इस पर ध्यान न देना नेक्ट है रिड़ टूटना इसका मतलब होता है निराश्या हो जाना लेकिन अपने स्वास्त पर सभी लोग ध्यान दीजे स्व हाथ उचा होना दान आधी के लिए मन में उधारता का भाव होना ठीक है लाख वक्ष की उपाधी किसको दी गई थी कुतुबदी नेबक को आपने बढ़ाओगा न क्योंकि वो लाखों का दान करता था तो वही है यह हाथ उचा होना उसका भी हाथ उचा था आई आगे दे करना धिख्ष्रम करना नेक्स्ट है अंग अंग धीला होना शिधिल होना नेक्स्ट अंध्य के हाथ बटेय लगना किसी वस्तू का अनयास ऻाना जैसे का पानी ढल जाना इसका मतलब है नेलज होना यह रिपीटेड है नेक्स देखेंगें कलेजा होना हिम्मत होना नेक्स ओखली में सिर्दिया तो मुस्लो का क्या डर इसका मतलब होता है कठीन काम शुरू करने का कष्ट को सहन करने की करने ही पड़ते हैं इसका आर्थ तो अभी अब किस बात का डर आगे तो आही चुके हैं, हाथ उठाकर देना, हाथ उठाकर देने का मतलब होता है, स्वेक्षा से किसी को कुछ देना, पानी न मांगना, ततकाल मर जाना, पानी न मांगने का मतलब है, ततकाल मर जाना, सिर उठाने का मतलब है, विरोध में आना, आई पीले करना विवा करना आखो का तारा बहुत प्रिय अपना उल्लू सीधा करना स्वार्थ पूर्ति सारा काम रुख जाना गुड़ गोबर नेक्स्ट तूति बोलना किसी भी छेत्र में अमिट प्रभाव छोड़ना नेक्स्ट है फिसल पड़े तो हर हर गंगे या हर गंगे इसका मतलब होता है मजबूरी में काम पढ़ना आई अगला देखते हैं तेली का बैल होना तेली का बैल होने का मतलब क्या होता है बुरी तरह काम में लगे रहना चाती पर मूंग दलना पास रहकर दुख देना नेक्स्ट देखते हैं आधा तितर आधा बटेर इसकार्थ ह लगाना, सिफारिस करना, काष्ट की हांडी बार-बार नहीं चड़ती, मतलब छलकपट का विहवार हमेशा नहीं चलता है, जो लोग छलकपट करते हैं अंत में पता तो चली जाता है और वो हमेशा काम नहीं आता, नेक्स्ट, आये थे हरी भजन को ओटन लगे कपास, इसका अर्थ क्या होता है, तो इसका अर्थ होता है, कि किसी कार विशेश की उपेक्षा कर किसी अन्यकार में लग जाना, नेक्स्ट, न उधो का लेना, न माधो का देना, इसका मतलब होता है, अपने काम से काम रखना, आई आगे पढ़ते हैं, नेक्स्ट है, सिराखों पर बिठ इताना शिराकों पर बिठाने का अर्थ क्या होता है हिर्देस से सेवा सतकार करना नेक्स्ट आकास से बाते करना बहुत उचा होना बासो uma उचलना मतलब प्रशन होना भार जोकना मतलब वियर्थ समय नष्ट करना नेक्स्ट लंगोती में फाग मतलब वतल Cinnamon दरिदर्दमें आ मतलब किसी के सर पर जूठा दोश लगाना दातों तले उंगली दबाना हैरान हो जाना या होना अधेरी नगरी अन्याई की जग़ा अंगूठा दिखाना इनकार करना इमान बेचना अपने कर्तव से हड जाना मांगे भीक पूछे गाउं की जमा इसका मतलब क्या होता है अपनी असलियत भूल कर बात करना अपनी धपली अपना राग सबका अपने अपने मन की अनुसार चलना हसुए के व्याह में खुरपी का गीत असंगत बाते करना जाके पाउन फटे बिवाई सोग क्या जाने पीर पर आई इसकारत होता है जिसके उपर बिती है बही जानता है नेश देखेंगे ये भी सेंटेंस देखा जाए तो कहीं नहीं भेरतियों से जुड़ा है क्योंकि आप तयारी कर रहे हैं फॉर्म भर रहे हैं एक्जाम हो रहा है कोर्ट में जा रहा है पेपर लीग हो रहा है सब हो रहा है लेकिन जो रिलेटिव हैं आपके बहुत सारे लोग होंगे उनके दिमाग में बस यही है कि कब तक तैयारी हो रही है उनको तो उसके बारे पता ही नहीं कि तैयारी तो सब की है लेकिन एक्जाम नहीं हो रहा है एक्जाम समय से नहीं हो र सावन के अंधे को हरा ही हरा नजर आता है खुशी को सब जगां सुख ही नजर आता है कर भला तो हो भला सेवा करने वाले को अच्छा फल मिलता है अगला दिया हुआ है घर का भेदी लंकाड आपस की फूट में सेहानी होती है नाशन आवे आंगन टेड़ा खुद तो ग्यान नहीं रखना और सामगरी या दूसरों को दोश देना अगला देखते हैं अधजल गगरी छलकत जाए थोड़ी विद्या धन या बल होने पर इतराना कुछ लोग आपको मिलते हैं ऐसे कुछ लोग इतने होंगे बहुत जादा उनके पास नॉलेज होगी लेकिन आप उनसे बात करेंगे तो आपका मन खुश हो जाएगा आप सोच ही नहीं पाएंगे कि उनके अंदर कोई एहम नहीं कुछ नहीं और कुछ लोग होते हैं थोड़ी सी नॉलेज है पर उनका अलग ही थोड़ा सा हो जाता है आगे देखें अपना ही घड़ा सराहता है अपनी बनाई हुई वस्तु सबको अच्छी लगती है अगला देखिए अगला दिया हुआ है एड़ी चोटी का जोड़ लगाना मतलब बहुत परिश्रम करना नेक्स्ट लूटिया डूब जाना पुणता हार जाना चक्के चुड़ाना हारना पवारह होना लाभी लाभ होना जोहर खुलना मतलब होता है भेत का पता लगना धपुर शंख बेवब्वकुफ नेक्स्ट नौदो ग्यारा होना रफू छक्कर होना अगला है ऐसी तैसी करना दुरदश्चा करना नेक्स्ट तिलांजली देदि मतलब पुर्णता मुक्त हो आकास में बाते करना, बहुत उचा होना, बासों उचलना, प्रशन्न होना, भार जोकना मतलब व्यर्थ समय नस्ट करना, ठीक, आई अगला बढ़ते हैं, आगे देखिए, गंगा गए गंगा दास, जमना गए जमना दास, इसका मतलब क्या होता है, तो जिसका कोई द्रिड सि इसका मतलब क्या होता है, नुकसान हो जाने पर क्रोध करना विर्थ है, जो जी जैसे हो चुकी उस पर क्रोध करने से कोई मतलब नहीं है, आगे उस पर क्या हो सकता है, उस पर बात करनी चाहिए, आगे देखेंगे, अंधा पावे आखें तो पती पाए, इसका मतलब क्या ह तो अभिस्ट की प्राप्ति होने पर विश्वास का जमना, जादू वही जो सिर्चरकर बोले, इसका अर्थ होता है, कारे वही स्रेष्ट है जिसका लोहा विरोधी को भी मानने पड़े, राम नाम अपना पराया माल अपना, इसका अर्थ होता है, धोखे से धन जमा करना, घर गडर का जोगी जोगड़ा आन गाओं का सिद्ध इसकार्थ होता है घर के घ्यानी को सम्मान नहीं कोईले की दलाली में मुह कंणा इसकार्थ क्या होगा यड़र किव थी बुरे यड़रे काम से प्रण एप div जल्दी नहीं हो जाता काम इती जल्दी को तो दुसकर काम जो सही नहों नेक्स देखिए गोत में लड़का शहर भर में धिंडोरा इसकार्थ क्या होता है पास में वस्तु रहते हुए चारो और खोजना नेक्स है तन पर नहीं लगता पान खाय अलबता इसकार्थ क्या है खुशी मनाना सोने में सुगंद सुन्दर वस्तु में और गुड़ होना नेक्स है आख का अंधा गाट का पूरा इसका मतलब होता है मुर्ख धनी नेक्स देखिए नई जमीन तोड़ना मतलब होता है अनूठा प्रयोग नेक्स हमारा दिया हुआ है सीधे मुह बात न करना सकार्थ हो जाएगा नाराजगी प्रकट करना तीर मारना मतलब बड़ा काम करना चाती पर मूंग दलना मतलब अधिक परेशान होना कोई तीर घाट कोई बीर घाट ठीक तो इसका मतलब होता है ताल मेल नहोना नेक्स अंधे की लकड़ी मतलब एक मात्र शहारा नेक्स राम नाम अपना परायमाल अपना इसका मतलब होता है धोखे से धन जबा करना नीम हकीम खत्रे जान मतलब अलप विद्या भंडार next कान भरना मतलब चुगली करना सीर उठाना मतलब विद्रो करना चैन की बंसी बजाना मौच करना आप लोग का भी सेलेक्शन हो जाएगा जहां पर भी आपका टार्गेट है जो आप अचीब करना चाहते हैं तो आप लोग भी क्या करेंगे चैन की बंसी बजाईएगा अभी सिर्फ पढ़ाई करिए आँख का तारा होना अत्यधिक परिया नेक्स्ट सिर पर पाउं रखकर भाग जाना मतलब तुरंत भाग जाना तिल का तार बनाना छोटी सी बात को बढ़ा देना नौदो ग्यारा होना सबसे आखे बचा कर भागना मुठी गरम करना मतलब रिश्वत लेना नाग बच्चना मतलब इज्जत बच्जाना कान भरना चुगली करना नेक्स्ट दिया हुआ है खेत रहना मतलब युध में शहीद होना खेत रहने कार्थ है युध में शहीद होना आई आगे बढ़ते हैं अगला दिया है हमारा इतना हमने पढ़ा कान भरना चुगली करना सीर उठाना विद्रो करना चैन की बंसी बजाना मौच करना आग की किरकरी होना मतला अप्री ये लगना नेक्स देखते हैं अगला दिया हुए जादू वही जो सिर चड़ कर बोले इसका अर्थ क्या होता है उपाय वही सही होता है जिसका लोहा जो है विरोधी भी माने नौ दिन चले धाई कोस मतलब धीरे धीरे चलना नेक्स अपने मुम मिया मिठ्थू बनना अपनी प्रशंसा स्वयम करना नेक्स है कढाई से गिरा चूले में आ पड़ा इसका अर्थ क्या होगा तो एक विपत्ती से छूट कर दूसरे में आ पड़ना नेक्स है इसको ऐसे भी ब वहां थी ओछे लोगों का प्रेम और इस्थाई होता है आई आगे देखते हैं जूतियों में दाल बाटना मतलब होता है लडाई जगड़ा हो जाना नेक्स है घड़ों पानी पढ़ना लजित होना जहान पहुचे रवी वहीं पहुचे कभी मतलब जहान पहुचे रवी व कभी बहुत कलपना शील होते हैं ठीक है तो इस सीरीज में मैंने लगबग मोस्ट इंपोर्टेंट आपको मुहावरे लोकोक्तियां करा दी हैं इसको एक दो बार पढ़ लीजेगा ज्यादा पढ़ना नहीं पड़ेगा याद हो जाएगी चीजे अगर आपकी कोई क्वेरी होगी इससे संबनित और कोई भी परिक्षा से संबनित कोई डाउट तो आप पूछ लिजेगा बता दिया जाएगा बाकी यह बहुत इंपोर्टेंट है हर एक एक एक्जा में पूछा जाता है हिंदी की कुछ टॉपिक और बची होंगी जैसे संधी अभी आपकी बची है उसको में कराऊंगी जल्दी और बाकी चीजें जो होंगी कराते रहेंगे और इंगलिश की भी आपको जो है वन वर्ट के और फ्रेजल वर्ब के भी जल्दी आपको सिरीज मिलेगी नेक्स वीडियो में जल्द मिलते हैं जैंद